अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक और वीडियो में I welcome all of you. बात करूंगा आप इस वीडियो में AMU MA History के बारे में। पेपर दोस्तों आज इसका हो चुका है, लास्ट डे था आज एएमयू एंट्रेंस का 2024 का जो एंट्रेंस का एक जो सीन था वो ख़त्म हो चुका है। अब दोस्तों रिजल्ट के बारे में आपसे बात करेंगे, लेकिन आज की वीडियो में बात करेंगे आपसे कट ऑफ क्या रहेगी दोस्तों, पेपर का लेवल क्या था। इस बार एक बढ़िया बात यह हुई है कि इस बार एम एस पेपर दिया गया बच्चों को, इससे पहले दो तीन साल से नहीं दिया जा रहा था, उससे पहले भी नहीं दिया गया था। तो अब जो बच्चे नेक्स्ट ईयर पेपर देंगे उनको अंदाज़ा हो जाएगा कि पेपर किस तरह का आता है। सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ करें, बेल आइकन दबाना कि वीडियो आप तक टाइम पे पहुँचे। सो मैंने नोट्स दिए थे, काफ़ी नोट्स में से मेरे आ गया था और जो बच्चे प्रॉपरली पढ़ के गए होंगे नोट्स को वो ज़रूर उम्मीद है क्वालिफाई ज़रूर कर जाएंगे। अगर आपको नेक्स्ट के लिए नोट्स चाहिए, नंबर आपको दिया होगा स्क्रीन पे, आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अभी से आप नोट्स लेंगे तो काफ़ी आपको फ़ायदा होगा। प्रॉपरली आप पढ़ेंगे तो आराम से आप सेवेंटी परसेंट के ऊपर आप ज़रूर निकाल पाएंगे आउट ऑफ हंड्रेड। दोस्तों अब बात करते हैं पेपर के बारे में। पेपर का लेवल दो पार्ट में तो पेपर होता है आपको, ये सेवेंटी मार्क्स का M C Q, thirty marks का दोस्तों आपको आता है, जहाँ पर आपको ten short short answer type सवाल आपको आते हैं। हर एक सवाल तीन मार्क का होता है, लगभग पचास साठ वर्ड वहाँ पर आपको लिखना होते हैं। दोस्तों पेपर अगर मैं बात करूँ आपका एमसीक्यू वाला पार्ट दोस्तों, जो बच्चा बहुत अच्छे पढ़ के गया होगा वो मेरे ख्याल से फोर्टी कर गया होगा ईजीली, और थर्टी उसको भी मुश्किल लगे होंगे। लेकिन जो बच्चा मॉडरेटली पढ़ के गया होगा वो शायद तीस नंबर का अपने आप जो बिना बिना तुक्का मारे कर दे तो ठीक मामला हो जाएगा उसके लिए, क्योंकि पेपर वाला इतना आसान नहीं था। कुछ सवाल काफ़ी अंदर से, कुछ तो आसान आती हैं, ऐसे सवाल थे, आठ दस सवाल तो आसान होते हैं जो बच्चे सारे कर लेते हैं, लेकिन काफ़ी सवाल इसमें ऐसे थे ऐसे थे जो काफ़ी अंदर से आए थे, उसके लिए आपको प्रॉपरली पढ़ना ही पढ़ना था दोस्तों। तो ये मेरे ख्याल से पेपर जो, जो बच्चा बहुत अच्छे पढ़ के गया होगा उसके लिए ये पेपर fifty five percent forty five दोस्तों होगा, मतलब पचपन परसेंट पेपर जो है उसके लिए आसान रहा होगा और फोर्टी फाइव परसेंट उसके लिए टफ रहा होगा। दोस्तों जो बच्चा मॉडरेटली पढ़ के गया होगा उसके लिए ये पेपर मेरे ख्याल से साठ परसेंट जो है, मतलब अगर हम देखें उसके लिए आसान वाला जो लेवल था दोस्तों वो थोड़ा सा कम हो जाएगा और मुश्किल वाला आपका लेवल जो है वो बढ़ जाएगा। मतलब आप उसको आप कह सकते हैं कि साठ परसेंट उसको या पचास परसेंट दोस्तों उसको आ, मतलब मुश्किल और पचास परसेंट दोस्तों उसको आसान लगा होगा। आ, दोस्तों अब आपसे आ, बात कर लें कट ऑफ दोस्तों क्या रहेगी। दोस्तों अगर आप एक्सटर्नल हैं दोस्तों, मेरे ख्याल से अगर आप जनरल एक्सटर्नल हैं फोर्टी एट टू फिफ्टी वन दोस्तों कट ऑफ इसमें रह सकती है। दोस्तों अगर आप ओबीसी हैं एक्सटर्नल हैं दोस्तों, मेरे ख्याल से कट ऑफ जो है इस पेपर को देखते हुए दोस्तों जो है forty five to forty eight दोस्तों हो सकती है। इसके ऊपर दोस्तों आना बहुत मुश्किल है, मे भी नीचे का नंबर नीचे हो जाए, लेकिन बहुत नीचे आना, वो सीट काफ़ी कम है इसके अंदर, बच्चे काफ़ी ज़्यादा थे इसके अंदर। तो अगर आप एस सी एस टी हैं, अगर आपका score may be thirty seven to forty आपने स्कोर कर लिया, मेरे ख्याल से आप लिस्ट वन में क्वालिफाई कर जाएंगे। ध्यान है जो मैं आपको बता रहा हूँ कट ऑफ का गैसेज ये नाइन्टी परसेंट केस में ही है, टेन परसेंट में ऊपर तो शायद ना जाए, लेकिन नीचे एक दो नंबर का मामला हो सकता है, ऊपर इससे ऊपर जाना पॉसिबल मेरे ख्याल से नहीं है। दोस्तों अगर आप इंटरनल हैं तो जनरल हैं दोस्तों, मेरे ख्याल से कट ऑफ जो है इंटरनल जनरल में दोस्तों बहुत रहेगी। तो मुझे लगता है कि अगर आपका स्कोर जो है फोर्टी वन से लेकर फोर्टी फोर के बीच में अगर आपने स्कोर कर लिया तो आप लिस्ट वन में मुझे पूरी उम्मीद है क्वालिफाई आराम से कर जाएंगे।
दोस्तों उसके बाद अगर आप ओबीसी हैं दोस्तों, इंटरनल हैं, अगर आपका स्कोर में भी थर्टी एट टू फोर्टी या thirty nine to forty one maybe मतलब थर्टी नाइन टू फोर्टी वन अगर आपका स्कोर आ रहा है थर्टी एट टू फोर्टी वन, तो मेरे ख्याल से आप लिस्ट वन में क्वालिफाई कर जाएंगे, जहाँ तक मेरा ख्याल है दोस्तों। उसके बाद अगर आप एस सी एस टी हैं दोस्तों, अगर आपका स्कोर मे बी थर्टी टू से लेकर थर्टी फाइव आप स्कोर कर रहे हैं तो लिस्ट वन में मैं समझता हूँ क्वालिफाई कर जाएंगे। ध्यान रहे कट ऑफ का मतलब होता है जो लोग लिस्ट वन में क्वालिफाई करते हैं। इसमें ऐसे बहुत सारे बच्चे होंगे जिन्होंने एम बी ए का भी दिया होगा, एम एस डब्ल्यू वाले भी होंगे, और दोस्तों इसके बाद M I R M, M H R M, M B F M, M S W, तो बहुत सारे बच्चे शायद वहाँ क्वालिफाई कर जाएंगे तो वो शायद वहाँ भी चले जाएँ। तो उस केस में दोस्तों ये कट ऑफ जो है थोड़ी नीचे और आपको आ सकती हैं। इसके ऊपर तो जो ख़ास तौर से एम हिस्ट्री वाले होंगे वो दोस्तों इसके ऊपर जाना कट ऑफ तो पॉसिबल नहीं है, नीचे शायद मे बी एक दो नंबर और मतलब कम हो जाए। इंटरनल में दोस्तों जो मैंने बताया आपको, इसके नीचे ऊपर तो जाना दोस्तों बहुत मुश्किल है, शायद नीचे एक दो नंबर और कम हो जाएं, ऐसा हो सकता है, क्योंकि एग्जैक्ट गैस करना तो बहुत टफ होता है। तो ये था मेरा गैस एम ए हिस्ट्री के बारे में। मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। खुदा हाफिज़।